जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी डेली current affairs की क्लास पर। आज है 9 जनवरी 2024 और 9 जनवरी 2024 से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। आप सभी अपने साथ कॉपी पेन लेकर के बैठे और सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट कीजिए। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट current affairs. तो पहला क्वेश्चन ये रहा, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? Who has won the best film award at the Golden Globe Award 2024? तो फ्रेंड्स आपको याद रखना है इस फिल्म का क्या नाम है, इसका नाम है ओपेनहाइमर। तो ओपेनहाइमर आपने अगर देखी होगी तो काफी अच्छी रेटिंग्स थी। हालांकि ये जो फिल्म थी पूरी तरीके से आप, मैंने जब देखी तो मैं सो गया था, लेकिन ये बहुत ही साइंटिफिक मूवी है। अगर आप इसे वॉच करेंगे किस प्रकार से एक्सप्लोजन हुआ, किस प्रकार से न्यूक्लियर बॉम्ब से रिलेटेड ओपेनहाइमर मूवी है। चलिए आइए देखते हैं everything everywhere all at once को कौन सा अवार्ड मिला है। तो आप सभी को पता है इस बार जो ऑस्कर अवार्ड दिया गया था इसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला है। ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड एवरीथिंग एवरीवेयर को मिला, बेस्ट फिल्म का award. Rocketry the Nambi effect को कौन सा मिला है? तो इस साल का जो नेशनल फिल्म अवार्ड दिया गया था, नेशनल फिल्म अवार्ड जब दिए गए 2023 में, इसमें बेस्ट फिल्म का फीचर फिल्म का award Rocketry the Nambi effect को मिला है। देखिए यहाँ पे all quiet on western front, तो यहाँ पे बाफ्टा अवार्ड मिला है। कौन सा अवार्ड मिला है? बाफ्टा पुरस्कार ब्रिटेन के द्वारा दिया जाता है। All quiet on western front को यहाँ पे बाफ्टा पुरस्कार दिया गया, बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया। अब आइए जानते हैं गोल्डन ग्लोब पुरस्कार की। तो देखिए ये जो किस नंबर का गोल्डन ग्लोब अवार्ड था, तो आप याद रखिएगा ये 81 नंबर का गोल्डन ग्लोब अवार्ड था, ठीक है। और ये किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? तो अमेरिका के द्वारा आयोजित किया जाता है। अमेरिका में कहां पर हुआ था? तो कैलिफोर्निया की वेवर्ली हिल्स में इसका आयोजन किया गया था। यहां पर ये क्या किया गया था? सेरेमनी ऑर्गेनाइज किया गया था। गोल्डन ग्लोब अवार्ड में अगर देखें तो पूरे कंक्लूजन को देखें, जो फिल्म बार्बी थी ये भी भारत में रिलीज हुई थी, सबसे ज्यादा 9 इसको नॉमिनेशन मिले थे और ओपेनहाइमर को भी 8 श्रेणियों में नॉमिनेट किए गए। अब यहां पर आई जानते हैं गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स को और भी डिटेल में। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहला गोल्डन ग्लोब अवार्ड इसका आयोजन सबसे पहले कहां पर किया गया, 1944 में किया गया, लॉस एंजलिस में किया गया। ऑस्कर फिल्म, ऑस्कर जो अवार्ड्स होते हैं ये भी अमेरिका के द्वारा दिए जाते हैं और ऑस्कर अवार्ड की शुरुआत 1929, 1929 में हुई है, ठीक है। और गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी अमेरिका के द्वारा दिए जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म और जो टेलीविजन दोनों क्षेत्र में जो कार्य करते हैं उस उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए यहाँ पर गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिए जाते हैं। दोस्तों आप सभी को पता है ऑस्कर में नाटू नाटू ने, जो कि भारतीय सॉन्ग है, इसने बाजी मारी थी और गोल्डन ग्लोब पुरस्कार यहाँ पर पिछले बार का जो 80 नंबर का गोल्डन ग्लोब अवार्ड था, तब नाटू नाटू को यहाँ पर गोल्डन ग्लोब पुरस्कार दिया गया था और पहला एशियाई गीत था जो लास्ट टाइम का गोल्डन ग्लोब अवार्ड था। तो आप ये बात याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि ये पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, तो हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन है, इसके द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। अब आइए जानते हैं उन सभी विनर्स और विजेताओं के नाम। बेस्ट पिक्चर ड्रामा सेगमेंट में ओपेनहाइमर है और यहाँ पर इसके डायरेक्टर हैं क्रिस्टोफर नोलन और सबसे बेस्ट डायरेक्टर ये यहाँ पर चुने गए हैं और इनका नाम है क्रिस्टोफर नोलन। सबसे बेस्ट अभिनेता थे Cillian Murphy motion picture drama के लिए। सबसे बेस्ट अभिनेत्री हैं लिली ग्लैडस्टोन, ठीक है, मोशन पिक्चर ड्रामा के लिए। सबसे बेस्ट टीवी सीरीज है नाटक में सक्सेशन। सबसे बेस्ट टीवी सीरीज है कॉमेडी और म्यूजिकल कैटेगरी में द बियर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सभी इंपॉर्टेंट विनर्स के नेम आप यहाँ पर ध्यान दे दीजिएगा और नोट कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिए हैं। अब आई 2023 के जो प्रमुख पुरस्कार दिए गए हैं एक बार उससे भी रिवाइज कर लेते हैं। तो Padma Pani life time achievement award किसे मिला है? जावेद अख्तर को Padma Pani life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यहां पर आपसे पूछा जाए Diwali power of one award किसे मिला, तो बान की मून को यहां पर यह पुरस्कार दिया गया है। डॉक्टर हेमाचंद्रन रवि कुमार को यहां पे मिला कर्म कर्मवीर चक्र पदक। तैतीसवां व्यास सम्मान, और ये व्यास सम्मान के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, 1991 से दिया जा रहा है। 4 लाख रुपए की राशि मिलती है और पुष्पा भारती को यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों आप सभी देख रहे हैं डेली current affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. लगातार सात दिनों से आपको current affairs पढ़ा रहा हूं और आज है 9 जनवरी। डेली अब क्लास आपकी सुबह 6 एम पर होगी। आप सभी को लाइव कनेक्ट होना है। आपको ये क्लास हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड की जा रही है। इस क्लास की सबसे विशेष बात है सबसे कम समय में current affairs. हम आपका एक से डेढ़ घंटा वेस्ट नहीं करते, आधे घंटे में 300 से 400 जानकारी आपको मिलती है। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो बस आप क्लास को सुनते चलिए, जब क्लास खत्म होगी तो आपको महसूस होगा कि आपने बहुत कुछ सीखा है। और current affairs के साथ साथ लूसेंट स्टैटिक जीके भी आपको यहाँ पे मिलता है। आप सभी अपना फीडबैक में बताइएगा क्या वाकई आपके जीवन में कुछ परिवर्तन आ रहा है इस क्लास से, कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा। Studykar Application है, इसे आपको डाउनलोड करना है। यहां पर आपको इस क्लास की डेली पीडीएफ प्रोवाइड की जा रही है। ये डेली current affairs का सेक्शन है जहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल रही है। ये ई बुक का सेक्शन है जहां पे महामैराथन की पीडीएफ अपलोड की गई है, ठीक है। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है जिससे आप ज्वाइन कर लीजिएगा regular updates, important PDF notification के लिए। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए, don't forget to subscribe, like, share and comment.
सिर्फ पढ़ाई आपको सफल नहीं बना सकती दोस्तों, लगन, मेहनत और सही दिशा से चलने की क्षमता भी जरूरी है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि बस दिन भर हम पढ़ लें, कुछ भी पढ़ लें तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं, आप गलत हैं। देखिए, अगर आप जब भी आप देखें, अगर आपको किसी कागज को जलाना है और आपके पास आप अगर सोलर का इस्तेमाल करते हैं, सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें आप जो लेंस लेते हैं तो आप जब उसे एक फिक्स डायरेक्शन पर लगातार जब आप एनर्जी को एकत्रित करते हैं तब वो कागज जलता है। उसी प्रकार से आपको भटकाव बहुत देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों अगर आप प्रॉपर गाइडेंस में, हमारे गाइडेंस में आप चलेंगे तो आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। इसलिए अपने आप को हमेशा इवेल्युएट करते चले, डेली क्लास को लें और हमसे आप बात करते रहे अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है। आइए देखते हैं शेख हसीना किस देश की लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री बनी है। Sheikh Hasina has become the prime minister of which country for the fourth consecutive time. तो लगातार चौथी बार, आपको पता है बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं, लगातार चौथी बार देश की प्रधानमंत्री बनी है। देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि जो मंगोलिया के राष्ट्रपति हैं तो इनका क्या नाम है? उखनागिन। क्या नाम है? उखनागिन सुरेल सुख। क्या नाम है? उखनागिन सुरेल सुख। ये जो है ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं? मंगोलिया के प्रेसिडेंट है, मंगोलिया के प्रेसिडेंट हैं, ये बात आप याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर है दिनेश गुणवर्धने। क्या नाम है? दिनेश गुणवर्धने, आपको याद रखना है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं कजाकिस्तान के, कजाकिस्तान के अगर आपसे प्रेसिडेंट पूछा जाए तो यह स्माइलोव। क्या नाम है इनका? इस्माइलोव नाम है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना आप यहां पर देख पा रहे हैं, लगातार चौथी बार आम चुनाव इन्होंने जीता है और शेख हसीना पांचवी बार बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बनने जा रही हैं और ये शपथ लेंगी। अगर आपसे पूछा जाए इनका संबंध किस पार्टी से है, ऐसे क्वेश्चन भी आजकल एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इनका संबंध आवामी लीग से है। किससे है? आवामी लीग से इनका संबंध है। यहां पर आवामी लीग ने 300 सीट वाली संसद में 223 सीटें जीती हैं, 223 सीटें यहां पर इन्होंने जीती, बहुत बड़ी मेजोरिटी के साथ यहां पर इन्होंने अपना कब्जा बनाया है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री की बात करें तो इनकी शुरुआत कब से हुई है? तो 2009 से इनकी शुरुआत हुई है शेख हसीना की, और तब से लेके आज तक। और यहाँ पर भारत के बहुत अच्छे संबंध रहे हैं इनके कार्यकाल में। देखिए बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है। यहाँ पर आप बांग्लादेश देख पा रहे हैं। बांग्लादेश की जो सबसे ज्यादा सीमा है पश्चिम बंगाल से लगती है, भारत के साथ चार हजार छियानवे दशमलव छह किलोमीटर की सीमा लगती है और सबसे ज्यादा सीमा का वाला जो पड़ोसी देश है बांग्लादेश है। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है दोस्तों? ढाका है। बांग्लादेश की करेंसी टका है। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू यहाँ के प्रेसिडेंट है, हाल ही में बनाए गए, और प्रधानमंत्री आपको पता है। यहाँ की पार्लियामेंट का नाम आपसे पूछा जा सकता है। The parliament of Bangladesh is called जातीय संसद। बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ था? 1971 में, और बांग्लादेश ने 26 मार्च को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया था, ठीक है। और भारत ने 16 दिसंबर को आजाद कराया था बांग्लादेश को पाकिस्तान से। परीक्षा संजीवनी में अंतरराष्ट्रीय नियुक्तियों को डिस्कस करेंगे, इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट। मेडागास्कर के प्रेसिडेंट कौन है? एंड्री रजोएलिना। न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं क्रिस्टोफर लक्सन। अगर आपसे पूछा जाए कि लग्जमबर्ग के प्राइम मिनिस्टर कौन है तो यह ल्यूक फ्रीडन है। जेवियर माइली अर्जेंटीना के राष्ट्रपति हैं। हाल ही में अर्जेंटीना ने फैसला किया है कि वो ब्रिक्स का मेंबर नहीं बनेगा और ब्रिक्स में 5 नए देश जुड़े हैं, अब टोटल देशों की संख्या 10 हो गई है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, तीसरा प्रश्न आप सभी के सामने रहा। यूरोपीय निवेश बैंक की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? Who has become the first women president of European Investment Bank? तो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की पहली, आप याद रखिएगा, पहली महिला अध्यक्ष बनी नादिया कैल्विनो। क्या नाम है? नादिया कैल्विनो। जॉर्जिया मेलोनी की बात करें तो इटली की प्राइम मिनिस्टर हैं, काफी न्यूज में रही भारत में, आप सभी को पता है वजह क्या है। कमला हैरिस की बात करें तो अमेरिका के में उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, भारतीय मूल की हैं, उपराष्ट्रपति हैं। नगोजी ओकोन्जो इवेला WHO की महानिदेशक हैं। WHO की अगर आपसे पूछा जाए ये जो निदेशक कौन है, वो कौन है, वो आपको नाम मैंने यहाँ पे बता दिया, ठीक है। तो यूरोपीय निवेश बैंक की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? नादिया कैल्विनो बनी है। यहाँ पर आप नादिया कैल्विनो को देख पा रहे हैं। She is the first woman to become the president of European Investment Bank. And second question can be asked from you, from which country she belongs? So she belongs from the Spain. तो स्पेन की ये इकोनॉमिस्ट हैं, स्पेन की अर्थशास्त्री हैं। नादिया यूरोपीय निवेश बैंक की किस नंबर की अध्यक्ष है? 8वीं नंबर की अध्यक्ष है। अगर आपसे पूछा जाए किनका स्थान ले रही हैं तो ये जर्मनी की वार्नर होयर का जगह ले रही हैं, स्थान ले रही हैं। अब बात कर लेते हैं यूरोपीय निवेश बैंक की, जिसकी स्थापना 1958 में हुई है। Where it is headquarter, its headquarter is located at Luxembourg, Kirchberg the place it is, ये है लग्जमबर्ग। विश्व की प्रथम महिलाओं को डिस्कस करेंगे। बात हमने महिलाओं की की है तो यूएसए की पहली महिला सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन है? यह है मेडलिन एल्ब्राइट। जुंको तेबाई के बारे में आपने सुना होगा, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली, she is the first women who had climbed the Mount Everest. Miss Fran Phipps की बात करें तो उत्तरी ध्रुव पर पहुँचने वाली पहली महिला है मिस फ्रॉन फिप्स।
आइए देखते हैं दोस्तों चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न, हाल ही में हिम तेंदुआ किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया? Snow leopard has been declared the national emblem of which country? तो स्नो लेपर्ड जो है यहां पर हिम तेंदुआ किर्गिस्तान का, कहां का? किर्गिस्तान का राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया गया, किर्गिस्तान देश का। आइए देखते हैं हिम तेंदुआ का बहुत ही सुंदर जीव है। अगर आप यूट्यूब पर देखेंगे, गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको इसकी आपको इसकी सुंदरता महसूस होगी। तो ये हिम तेंदुआ किर्गिस्तान का ऑफिशियल रूप से ये क्या डिक्लेयर किया गया है? नेशनल सिंबलम डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। और हिम तेंदुआ जो है किर्गिज संस्कृति को दर्शाता है और हिस्टोरिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। हिम तेंदुआ को क्या कहा जाता है? हिम तेंदुआ का पेंथेरा अंसिया है, ठीक है। तो इसे यहाँ पर इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है पेंथेरा अंसिया। देखिए आपको कहां कहां देखने को मिलेगा, तो दक्षिण एशिया के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा और ये मध्य क्षेत्र में, जो मध्य क्षेत्र का पर्वतीय क्षेत्र है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। अंतरराष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है? 23 अक्टूबर को। और बाघ दिवस, अंतरराष्ट्रीय बाघ दिवस इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई को मनाया जाता है। 29 जुलाई को अंतरराष्ट्रीय टाइगर दिवस मनाया जाता है। भारत में हिम तेंदुए कहां कहां पाए जाते हैं, आइए देखते हैं। तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान जो कहां पर है? लद्दाख में है। Great Himalaya national park Himachal Pradesh में, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में यहाँ पे पाया जाता है। और हिम तेंदुआ राज्य पशु है कहाँ का? लद्दाख का और हिमाचल प्रदेश का। यहाँ पे कंचनजंगा की बात करें तो कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम में है। और भारत में जो हिम तेंदुओं की जनसंख्या बताई जाती है वो अनुमानित है 700 से 800 के बीच में। सबसे ज्यादा हिम तेंदुआ किस देश में पाए जाते हैं? तो चीन में आपको स्नो लेपर्ड सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे। देख पा रहे हैं आपके करीब आ रहा है, ठीक है। अब बात यहाँ पे किर्गिस्तान की आई तो किर्गिस्तान को भी देख लेते कहाँ पे लोकेटेड है। तो एशियन कंट्रीज है किर्गिस्तान, यहाँ पे इसकी लोकेशन है। किर्गिस्तान के पड़ोसी देशों को देखें तो कजाकिस्तान है सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री है जिसकी सीमा किसी भी अंतरराष्ट्रीय समुद्री सीमा को नहीं छूती। दूसरा उज्बेकिस्तान है, यहाँ पर देखें। तीसरा तजाकिस्तान है, चौथा चाइना है। किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक है, क्या है? बिश्केक है। और इसकी करेंसी सोम है और यहाँ पर राष्ट्रपति हैं सादिर झापरोव। दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों के लिए जिसका बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, हमने यहाँ पर ईयरली ई बुक को लॉन्च कर दिया है। थोड़ा हमने समय लिया इसे करेक्ट करने में, मैं बिजी भी था, लेकिन दोस्तों अब ईयरली बुक आपकी लॉन्च हो गई है। टॉप 500 एमसीक्यू के साथ लगभग 320 पेजेस की ये ई बुक हमने तैयार की है। 320 पेजों की ये ई बुक है। यहाँ पर आपको पूरे साल की घटनाओं का यहाँ पे नेशनल इंटरनेशनल ऐसी 20 प्रकार के डायमेंशन आपको देखने को मिलेंगे। ये कुछ सैंपल्स है ई बुक के, देखिए 500 क्वेश्चन हमने इसमें इंक्लूड किया है।
और ये आपको Studykar Application पर मिलेगी, आपको डाउनलोड करना है, आपको ओपन करना है, आपको उसके बाद Ebook सेक्शन पे क्लिक करना है और Ebook सेक्शन के बाद आपको यहाँ पे लिखा है 2023 ईयरली Ebook, आप इसे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप Ebook सेक्शन में एंटर कर जाएंगे और आप वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, किस राज्य के महाकाल लोक में प्रसादम का उद्घाटन किया गया? In which state Mahakal Lok Prasadam has been inaugurated. तो प्रसादम का उद्घाटन कहां पर किया गया है? मध्य प्रदेश राज्य में। कहां पर? महाकोल लोक, महाकाल लोक उज्जैन में है। और बहुत ही मतलब आपको यहाँ पे स्पिरिचुअल वास्तविक रूप से आपको यहाँ पे कुछ महसूस होगा, आप जरूर विजिट करें, ठीक है। तो दोस्तों कर्नाटक राज्य में अभी होयसाला मंदिर का आपने नाम सुना होगा, तो होयसाला टेम्पल को यूनेस्को में शामिल किया गया है और ये 42 नंबर का यूनेस्को साइट है। 41 नंबर का कौन सा है? शांति निकेतन। क्या है? शांति निकेतन 41 नंबर का यूनेस्को साइट यहाँ पे घोषित किया गया। अब बात करें तेलंगाना में, तो तेलंगाना में three D printed temple, three D printed temple का यहाँ पे उद्घाटन किया गया है, थ्री डी प्रिंटेड टेम्पल का, ठीक है। इसके अलावा तेलंगाना में महालक्ष्मी योजना, महालक्ष्मी योजना स्टार्ट की गई है। महालक्ष्मी योजना, इसमें ट्रांसजेंडर लड़कियों को, महिलाओं को फ्री बस सेवा मिलेगा। छत्तीसगढ़ में बैगा आदिवासियों को यहाँ पर क्या दिया जाएगा? घर दिया जाएगा, आवास दिया जाएगा बैगा आदिवासियों को, यहाँ पे बैगा जनजाति है, ठीक है। तो आइए वापस आते हैं मध्य प्रदेश के प्रसादम में आते हैं। तो मध्य प्रदेश के जो सीएम है डॉक्टर मोहन यादव हैं, अभी यहाँ के सीएम बनाए गए हैं। तो उज्जैन के श्री महाकाल लोक में देश का सबसे पहला हेल्दी और हाइजीनिक फूड स्ट्रीट प्रसादम का इन्होंने लोकार्पण किया है और एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की लागत से इसे तैयार किया गया है। अब उज्जैन के बाद देश भर में ये बनाया जाएगा, लगभग ऐसे 100 जगह यहाँ पर स्ट्रीट खोले जाएंगे, अलग-अलग फूड स्टॉल खोले जाएंगे जहां पे उज्जैन के स्थानीय व्यंजन भी उपलब्ध होंगे। बात यहाँ पे एमपी की गई तो मध्य प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। फजल अली कमेटी की अनुशंसा के हिसाब से 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश का गठन हुआ था। इसकी कैपिटल भोपाल है। 5 राज्यों के साथ एमपी की सीमा लगती है। जिलों की संख्या 55 हो गई है। अभी 55वां जिला जो बना है वो है यहाँ पर आपको याद रखना मैहर बना है। कौन सा बना है? मैहर यहाँ का 55वां डिस्ट्रिक्ट बना है। मंगू भाई सी पटेल राज्यपाल है। यहाँ के जो विधानसभा सीटें 230 से अभी चुनाव हुआ था, एक सीटें यहाँ पर बीजेपी ने जीती है। राज्यसभा की सीटें 11 है, लोकसभा की सीटें 29 है। एमपी के current affairs को देखें तो मोटे अनाजों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की गई है। एमपी के यहाँ पे दो डिप्टी सीएम है, जगदीप देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला यहाँ के दो यहाँ के सीएम बनाए गए हैं। दोस्तों प्रमुख संधियों को डिस्कस करेंगे तो पहला सालबाई की संधि जो कि 1782 में हुई थी महादजी सिंधिया और अंग्रेजों के बीच में।
बेसिन की संधि 1802 में हुई थी पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेज के बीच में। दौलत राम सिंधिया और अंग्रेज के बीच में हुई थी ग्वालियर की संधि। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है 1817 में। आइए देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, किस राज्य में कदम्ब काल का 10वीं शताब्दी ईस्वी का एक शिलालेख खोजा गया है? In which state has an inscription dating back to 10th century AD of Kadamba period has been discovered? तो कदम काल का 10वीं शताब्दी का जो शिलालेख है गोवा में खोजा गया है। कहां पर खोजा गया? गोवा में खोजा गया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए केरल का, अभी केरल ने अपना नाम बदलने का प्रस्ताव रखा है, केरलम करने की बात कही है, अभी पारित नहीं हुआ है। केरल ने 14 जिलों पर हॉल मार्किंग सेंटर स्थापित किया है, जिससे कि पता चला, आपको पता चल सकेगा कि जो आपके पास सोना है वो सर्टिफाइड है कि नहीं। नमो शेतकरी महासम्मान योजना महाराष्ट्र में स्टार्ट किया गया है। तो आप यहां पर ये देख पा रहे हैं, ये शिलालेख जो खोजा गया है ये टेंथ सेंचुरी का है, 10वीं सेंचुरी का आप यहाँ पे शिलालेख देख पा रहे हैं। और दक्षिण गोवा के काकोड़ा में महादेव मंदिर है, वहां पे कदम्ब काल का ये टेंथ सेंचुरी ईस्वी का एक शिलालेख खोजा गया है। और इसमें जो शिलालेख में संस्कृत और कन्नड़ में कुछ लिखा हुआ है और इसके बारे में बताया गया है कि तलारा नेवैया, तलारा नेवैया के द्वारा अपने बेटे गुंडैया की मृत्यु के बारे में इसमें चीजें एनकोड की गई हैं ये शिलालेख में, ठीक है। गोवा के बारे में डिस्कस करते हैं दोस्तों, गोवा कहाँ पर है, कैसे है। तो देखिए गोवा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक पोर्ट है, इसका नाम है मारमगाओ। गोवा की राजधानी पणजी है, यहाँ की इंपॉर्टेंट रिवर मांडवी है और पीएस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के राज्यपाल हैं। 40 विधानसभा सीटें हैं, प्रमोद सावंत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा जो जिला है, सबसे छोटा राज्य गोवा है। कौन सा राज्य है? गोवा है, ठीक है। 1961 में ऑपरेशन विजय यहाँ पर मनाया गया था। अब आइए देखते हैं दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, when is Pravasi Bharatiya Divas celebrated. तो प्रवासी भारतीय दिवस आज 9 जनवरी है, 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। देखिए 8 जनवरी को पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस मनाया जाता है? पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 5 जनवरी को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस यानी नेशनल बर्ड डे जिसे बोलते हैं। 4 जनवरी को क्या मनाया जाता है? 4 जनवरी को ये ब्रेल डे मनाया जाता है। कौन सा डे मनाया जाता है? ब्रेल्स डे मनाया जाता है। इसको मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो 9 जनवरी को महात्मा गांधी जी की याद पर ये प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और प्रवासी भारतीय दिवस जो है, ये जो एनआरआईज है उनकी क्या इंपॉर्टेंस हमारे देश के जो डेवलपमेंट में, इसके बारे में ये बात बताता है। तो पहली बार ये दिवस 2003 में मनाया गया था और 1915 में हुआ क्या था, महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौट करके आए थे और आपको पता है कि एक बड़ा भारत को आजाद कराने में महात्मा गांधी जी का क्या अहम योगदान रहा है। ऐसे बहुत सारे एनआरआईज हैं जो देश के विकास के लिए हमेशा खड़े रहते हैं, उन्हें यहाँ पर याद किया जाता है। ठीक है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट दिवस है जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस कल मनाया जाएगा। 11 जनवरी को दो दिवस होंगे, लाल बहादुर शास्त्री जी की पुण्यतिथि और मानव तस्करी जागरूकता दिवस। 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे और 12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे और 15 जनवरी को इंडियन आर्मी डे। सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हाल ही में कौन बने हैं? Who has become the new executive director of SEBI? तो सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यहां पर ईडी बनाए गए जी राम मोहन राव। कौन बनाए गए? जी राम मोहन राव बनाए गए। यहाँ पे संजीव अग्रवाल की हम बात करें तो इन्हें N I F I F L का यहाँ पर क्या बनाया गया, चेयरमैन बनाया गया। संजीव खन्ना की हम बात करें तो नालसा का, नेशनल नालसा का आपको फुल फॉर्म बताना है, मैं आपको कल बता चुका हूं। नालसा के ये चेयरमैन बनाए गए, ठीक है। और ग्वांगुली किया के सीईओ बनाए गए, आपने किया मोटर्स नाम सुना होगा, तो किया के सीईओ कौन बनाए गए हैं, ग्वांगुली बनाए गए, ठीक है। तो अब आइए जानते हैं इनके बारे में, संजीव खन्ना यहाँ पे जी राम मोहन रॉय के बारे में जो सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए हैं। आप यहाँ पे राम मोहन रॉय को देख पा रहे हैं। सेबी का इन्हें ईडी बनाया गया, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया गया और इनकी अपॉइंटमेंट 2027 तक रहेगी, 2027 तक इनकी अपॉइंटमेंट रहेगी, ठीक है। देखिए सेबी का काम क्या होता है, जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनके हितों की रक्षा करना। सेबी एक क्या है, भारत सरकार का जो वित्त मंत्रालय है और उसके तहत ये काम करता है। देश में जितने भी सिक्योरिटीज हैं और कमोडिटीज बाजार हैं उन सबको रेगुलेट करने का काम सेबी का होता है। और सेबी की स्थापना 1988 में हुई है, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर, मुंबई में है। माधवीपुरी बूच, माधवीपुरी बूच जो है इसकी अध्यक्ष है, माधवीपुरी बूच इसकी चेयरमैन है, ठीक है। और ये पहली महिला है। 1992 में इसे स्टैट्यूटरी बॉडी वैधानिक दर्जा दिया गया है। उन्नीस सौ बानवे में इसको वैधानिक दर्जा दिया गया है। यहाँ पे महत्वपूर्ण नियुक्तियों की बात करें तो विकासशील यहाँ पर एडीबी के कार्यकारी निदेशक बनाए गए। इरेडा में वित्तीय निदेशक बीके मोहंती हैं। संतोष झा श्रीलंका में भारत के राजदूत हैं। सीएस राजन कोटक महिंद्रा बैंक के नए अध्यक्ष हैं और आईटीबीपी के महानिदेशक राहुल रसगोत्रा हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक किस टीम ने जीता है? तो यहाँ पर एशियाई ओलंपिक क्वालिफायर में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल टीम स्पर्धा का स्वर्ण पदक भारत ने जीता है। किसने जीता है? भारत ने इसे जीत लिया है, ठीक है। तो भारतीय निशानेबाजों ने यहाँ पर इसे क्वालिफाई किया है। इंडोनेशिया के जकार्ता में इसका आयोजन किया गया था। कहां पर? इंडोनेशिया के जकार्ता में। यहाँ पर आप तीन लोगों को देख पा रहे हैं, वरुण तोमर दूसरे हैं, अर्जुन सिंह चीमा और तीसरे हैं उज्जवल मलिक। इन तीनों की भारतीय टीम ने यहाँ पे शीर्ष स्थान हासिल किया है। दूसरे स्थान पर ईरान था जिसने सिल्वर मेडल जीता, कोरिया ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, कांस्य पदक जीता है। स्पोर्ट्स current affairs को डिस्कस करेंगे तो हाल ही में भारत और दक्षिण अफ्रीका का मैच हुआ था केप टाउन में, और ये यहाँ पर इतिहास में सबसे छोटा मैच खेला गया। केवल दो दिन में मैच खत्म हो गया और ये जो मैच है केवल 107 ओवर का क्रिकेट टेस्ट मैच खेला गया। डेविड वार्नर आप सभी जानते हैं ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज है जिन्होंने टेस्ट के साथ साथ वनडे में रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs, चक्रवात अल्वारो ने किस देश को प्रभावित किया है? Cyclone Alvaro has affected which country? तो साइक्लोन अल्वारो मेडागास्कर आपको अफ्रीका के पास देखने को मिलेगा, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के पास देखने को मिलेगा, इसने यहाँ पे प्रभावित किया है। देखिए ऑस्ट्रेलिया में जो चक्रवात आया था इसका नाम था जैस्पर। तो ऑस्ट्रेलिया में जो चक्रवात आया था जैस्पर ने अफेक्ट किया है। भारत ने यहाँ पर तेज नाम का जो चक्रवात है उसका नामकरण भारत ने किया था, भारत ने तेज का नामकरण किया है, ठीक है। और मिचोंग तूफान का नामकरण किसने किया था? मिचोंग तूफान का नामकरण म्यांमार ने किया था। किसने किया था? म्यांमार ने। बांग्लादेश ने बिपरजॉय का नामकरण किया। तो दोस्तों ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है अल्वारो, मेडागास्कर के मोराम्बो में आया था। बहुत सारे लोग इसमें अफेक्ट हुए हैं, सोलह हजार लोग यहां पर इससे प्रभावित हुए हैं। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट साइक्लोन को देखते हैं जो और भी बचे हुए हैं। तो यहां पर आप देखिए साइक्लोन मिधिली, इसका नामकरण मालदीव ने किया है और इसकी उत्पत्ति हुई है बंगाल की खाड़ी से, ठीक है। और इससे जो प्रभावित क्षेत्र है वो कौन सा क्षेत्र है? बांग्लादेश है। कौन सा देश है? बांग्लादेश। बिपरजॉय का नामकरण बांग्लादेश ने किया है, प्रभावित क्षेत्र भारत और पाकिस्तान था और उत्पत्ति अरब सागर से हुई है। हमारे current affairs यहाँ पे खत्म हो जाते हैं। अब दोस्तों ट्रिपल आर सेशन स्टार्ट होगा, 10 मिनट में आपको 35 प्रश्न करने हैं। आइए देखते हैं किसमें कितना दम। कमेंट बॉक्स पे आपके कमेंट जारी रहने चाहिए। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, कर्नाटक के नए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? तो कर्नाटक के नए चीफ मिनिस्टर हैं सिद्धारमैया। किस देश ने रूस के हीरे और धातुओं पर प्रतिबंध लगाया है? तो यूनाइटेड किंगडम ने धातुओं और हीरो पर प्रतिबंध लगाया है क्योंकि रूस और यूक्रेन की वॉर की वजह से। फिजी का सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से किसे सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया। रेना बर्नाबी किस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री है जो अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पहुंच गई? तो दोस्तों सऊदी अरब की अंतरिक्ष यात्री हैं।
किस वर्ष के गणतंत्र दिवस समारोह के मार्चिंग दस्ते में केवल महिलाओं को शामिल किया जाएगा? तो 2024 का ये गणतंत्र दिवस समारोह होगा। शासन अपल्यादारी पहल किस राज्य में शुरू की गई है? तो महाराष्ट्र राज्य में शासन अपल्यादारी पहल की शुरुआत की गई है। उत्तराखंड की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस देहरादून से कहां तक चलेगी? देहरादून से ये लखनऊ तक चलेगी। राजस्थान के किस वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगल सफारी का शुभारंभ किया गया है? तो जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य में इसका शुरुआत किया गया है। जुगलबंदी चैटबॉट को किसने लॉन्च किया है? तो ये माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है। Guts amidst blood bath the Anshuman Gaekwad narrative पुस्तक के लेखक कौन है? तो अंशुमन गायकवाड़ इसके लेखक हैं। दोस्तों 8 जनवरी कल था और 8 जनवरी के current affairs का रिवीजन कराना भी बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको ये क्लास पूरी एक पैकेज होती है। आइए देखते हैं किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फ्यूल सेल तकनीक का सफल परीक्षण किया है? तो फ्यूल सेल तकनीक का सफल परीक्षण इसरो ने किया है। इससे बिजली और पानी का उत्पादन होगा। भारत पार्क किस देश में खोला जाएगा? यूएई में भारत पार्क खोला जाएगा। एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक कौन बने हैं? तो एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक विकासशील बने हैं। प्रेरणा कार्यक्रम किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो शिक्षा मंत्रालय ने लॉन्च किया है। भारत का पहला सूर्य मिशन आदित्य एल वन किस दिन लैग्रेंज पॉइंट वन पर पहुंचा? तो 6 जनवरी 2024 को पहुंचा है। 2022-23 में भारत के खिलौने में टॉय एक्सपोर्ट में कितना इंक्रीमेंट हुआ है? 239% का इंक्रीमेंट हुआ है। किस राज्य की लांजिया सौरा पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? तो उड़ीसा राज्य की लांजिया सौरा पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। बिम्स्टेक के महासचिव का पदभार किसने संभाला है? तो यह है इंद्रमणि पांडे। राजस्थान में इंदिरा रसोई का नाम बदला गया और क्या कर दिया गया? तो इसका नाम हो गया यह श्री अन्नपूर्णा रसोई कर दिया गया है। किस राज्य सरकार ने आपदाओं की पूर्व चेतावनी के लिए राहत वाणी केंद्र लॉन्च किया है? तो दोस्तों इस राज्य का नाम है उत्तर प्रदेश। किसने लॉन्च किया? यूपी ने। दोस्तों हिस्ट्री से संबंधित पांच महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे ल्यूसेंट जीके में हम यहाँ पर कवर करते हैं। भारत में सबसे पहला सूती वस्त्र मिल किस शहर में स्थापित किया गया? तो बॉम्बे में सबसे पहला कॉटन टेक्सटाइल मिल स्थापित किया गया। किसके द्वारा बंगाल और बिहार का स्थायी बंदोबस्त इस्तिमारारी बंदोबस्त जो है परमानेंट सेटलमेंट बंगाल और बिहार में स्टार्ट किया गया? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था 1793 में। अच्छा, ये स्थायी बंदोबस्त था क्या, इसमें होता क्या था? एक जमींदार अपॉइंट कर दिया जाता था जो पूरे किसानों से टैक्स कलेक्ट करता था, पूरे किसानों से टैक्स कलेक्ट करता था। अगर वो टैक्स नहीं कलेक्ट करता था तो फिर उसकी जमींदारी छीन ली जाती थी। ठीक है, तो ब्रिटिश सरकार ने भारत में स्थायी बंदोबस्त कब लागू किया था? तो परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम 1793 में लागू किया था। रैयतवाड़ी व्यवस्था कब लागू की गई थी? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था 1820 में लागू की गई थी। इसके बारे में भी समझ लेते हैं। तो ये कहां पे लागू हुई थी? ये मद्रास और बॉम्बे मद्रास बॉम्बे यहाँ पर लागू हुई थी रैयतवाड़ी व्यवस्था। अच्छा, रैयतवाड़ी व्यवस्था में क्या होता था कि रैयत, रैयत का मतलब होता है किसान, रैयत का मतलब होता है किसान। जो स्थायी बंदोबस्त था उसमें क्या होता था, स्थायी बंदोबस्त में जमींदार को यहाँ पर दिया जाता था कि वो राजस्व को एकत्रित करके ब्रिटिशर्स को पहुंचाए, और रैयत में जो किसान होते थे, जो फार्मर होते थे, उनको यहाँ पर, यहाँ पे कोई बीच में जमींदार नहीं होता था, डायरेक्ट वो कंपनियों को अपना राजस्व देते थे रैयतवाड़ी व्यवस्था में। पहली बार औपचारिक रूप से महालवाड़ी प्रथा कब लागू की गई? तो महालवाड़ी सिस्टम, महालवाड़ी सिस्टम कहाँ कब लागू की गई? 1822 में, ठीक दो साल बाद। अच्छा, महालवाड़ी व्यवस्था में क्या होता था? तो महाल का मतलब एक गांव होता था, ठीक है, महाल का मतलब एक गांव होता था, गांव का एक मुखिया होता था और उसको बोला जाता था कि तुम राजस्व एकत्रित करो और हमारे तक पहुंचा दो, ठीक है। चलो दोस्तों, यहाँ पे 9 जनवरी 2024 का टेस्ट लेने वाले हैं, आइए देखते हैं आप कितने सही करते हैं। चक्रवात मिचोंग का नामकरण किसने किया है? तो मिचोंग का नामकरण मैंने आपको बताया म्यांमार ने किया है। डेविड वार्नर किस देश के क्रिकेटर हैं? तो डेविड वार्नर ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। संतोष झा किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? तो श्रीलंका में भारत के राजदूत संतोष झा बने हैं। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाएगा? तो 10 जनवरी को मनाया जाएगा, कल मनाया जाएगा। डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभयारण्य किस राज्य में है? तो दोस्तों गोवा में है, जम्मू कश्मीर में भी है। सूरत की संधि किस वर्ष की गई थी? तो सूरत की संधि 1775 में हुई थी। एमपी में विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी है? तो 230 विधानसभा की सीटों की संख्या है। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क कहां पर देखने को मिलेगा? तो हिमाचल प्रदेश में है ग्रेट हिमालय, हिमाचल आप लोग मिला लीजिएगा। जॉर्जिया मेलोनी किस देश की प्रधानमंत्री? तो इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी है। तैतीसवां व्यास सम्मान किसे दिया गया? पुष्पा भारती को तैतीसवां व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है, ठीक है, पुष्पा भारती को। आज का सवाल है दोस्तों, शेख हसीना किस देश की लगातार चौथी बार प्रधानमंत्री बनी? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको यहाँ पे पहचानना है, ये इसके बारे में आपको 3 से 4 लाइनें लिखनी है डिटेल से। दोस्तों ईयरली ई बुक लॉन्च हो गई है, आज ही डाउनलोड कीजिए। टॉप 500 एमसीक्यू के साथ लगभग 320 पेजेस हैं आपको यहाँ पर पूरे साल का current affairs का आपको एक निचोड़ दिया जा रहा है। यहाँ पे इसे लगभग 20 अलग-अलग टॉपिक्स में तैयार किया गया है। राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, अर्थशास्त्र, वैज्ञानिक, खेल, awards, plant project, operation, conference, TT, defence, ये सब कुछ यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर आप सैंपल देख सकते हैं, यहाँ पे 500 महत्वपूर्ण प्रश्न रखे गए हैं और ये किस प्रकार से हमने हर एक फॉर्मेट को अरेंज किया आप देख सकते हैं। आपको Studykar Application डाउनलोड करना है, उसके बाद आपको Ebook सेक्शन में जाना है, यहाँ पे 2023 ईयरली Ebook में जाना है, जहां पर आप इसे अवेल कर सकते हैं।
दोस्तों Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप देख रहे होंगे हमारी बहुत सारी क्लासेस चल रही है। सुबह 9 बजे मैथ्स की क्लास होती, foundation zero to hero class है, जीरो टू हीरो क्लास है जो आयास सर लेते हैं। शाम को सिक्स एम पर आयास सर लेते हैं जो कि police constable, UP police constable practice batch है, वो प्रैक्टिस सेशन होता है उसमें। और फिर सेवन ए एम पर राजेश सर स्टैटिक की क्लास लेते हैं, एट ए एम पर यहाँ पर सुरजीत सर की क्लास रहती है। तो सारी क्लासेस को आप फॉलो कीजिए, डेली पढ़िए एकदम। अब मैंने सारे विषय आपको दे दिए हैं, हिंदी और इंग्लिश भी आपको मिल जाएगा। मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की, अब आपकी बारी है पढ़ने की, ठीक है। रात को आठ बजे current affairs का टेलीग्राम पे टेस्ट भी देते रहिए। आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं Raja Gupta अंडरस्कोर ऑफिशियल, जहां पर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है तो आप अपनी क्वेरी यहाँ पर भी दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स पे भी दे सकते हैं। लगभग बहुत सारे लोगों का कमेंट का रिप्लाई मैं कर ही देता हूँ, ठीक है। और दोस्तों हमारा नंबर है, आप उस नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स, इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स पे दिया गया है। तो दोस्तों चलिए, चलने का समय हो गया है, मिलते हैं ल्यूसेंट किंग सीरीज के साथ आज से जो स्टार्ट हो रही है ग्यारह बजे वापस से। सारे काम मेरे खत्म है, अब आपको वापस से ल्यूसेंट किंग सीरीज देना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, और पढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे।